गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स आवर टुडे इस क्लास 12 कॉमर सब्जेक्ट अकाउंट एंची चैप्टर फिफ्थ रिटायरमेंट और डेथ तोफे पार्टनर टोपिक रिटायरमेंट एंड सैटलमेंट ओफ लॉन हमने पड़ा था कि रिटायर जो पार्टनर हो रहा है उसको हम जो अमाउंट देते हैं उसे हम कहां ट्रांसफर करते हैं उसके लोन अकाउंट में तो लोन अकाउंट में जब हम ट्रांसफर करते हैं तो कई बार क्या होता है कि जो रिटायर हो रहा है उसके साथ यह समझोता कर लेते हैं कि हम आपको लोन की जो अमाउंट है वो installments में pay कर देंगे यानि कि एक निर्धारित राशी कर दी जाती है कि हम किस्तों में आपको वो निर्धार राशी दे देंगे ऐसा जब केस होता है जब installment में जो amount है वो pay करने है तो हम क्या करते हैं हमें अलग से जो partner रिटायर है उसके लिए loan account त्यार करते हैं ठीक है लोन अकाउंट में हम क्या करते हैं हर साल हम जो है उसकी किस्त पे करेंगे और जो हर साल के beginning में जितनी amount होगी उस पर हम क्या करेंगे रिटायर जो partner है उसे interest देंगे तो loan account में हम जो interest है उसे क्या करेंगे credit करेंगे हम ठीक है और debit किसे करेंगे जो amount हम pay कर रहे है पे कौन सी करेंगे installment की amount प्लस interest की amount इसे हम क्या करेंगे debit करेंगे हम loan account जो है वो त्यार कर लेते हैं समके माध्यम से कि हमें किस परकार से loan account प्रेपियर करना है हमें balance दी गई है मोहित और केशव two partner है profits क्या है उनका equally वो शेयर कर रहे हैं अब क्या है केशव retire हो रहे हैं गुडवील हमें दी गई है journal result जो है हमें इसमें से journal result जो हम transfer करेंगे इनके account में वहां से में 20 परसेंट जो है provision for doubtful deaths के लिए रखना है देर वाजे piece of furniture वैलुड़ एड़ टू थाउजेंट सिक्स्टी विच वाजन रिकॉर्ड इंडा बुक्स ओव दभम अन्रिकॉर्ड़िड एसेट्स हैं ठीक हैं इसी परकार से मोहित डिसाइडी टूपे को इस पीस फरनीचर जितना भी जो अमांट उसे पेकरने उसमें क्या कह रहा है मोहित कह रहा है कि मैं एक तो केसों को बोले कि एक तुम मैं फरनीचर देंगा फरनीचर कौन सा 2068 वाला ठीक है इसी परकार से जो आमांट बचेगी उसे वह किस परकार पे करने के लिए वह तो पंद्रा सुरुपे जो है इसे हमें राइट वोफ करना है तो पंद्रा सुरुपे जो है इसे हमें एकपिटल अकाउंट को डैविट कर देंगे इसी परकार से गुडवील हमें कितनी कही गई है फाम की जब केसव रिटायर हो रहा है गुडवील हमें कही गई है कि 9000 नाइन थाउजंट है तो केशो के हिस्से में कितनी आएगी हाफ अमाउंट क्योंकि एकवल है प् ठार करेंगे इस्के कैपिटल अकाउंट में कितनी फिन्ताले सो इसी परकार से ड्याल्व कान्ट अंडरी कोडिडिट एसड़स है तो आधवाचार करेंगे केشो के इसे परकार से जनरे ज tek Secret है दिया हुआ है इसRe killing में चल्षाण यह कुर smiling मैं चर्षो माइनस करेंगे तो कितना जाएगा हमारे पास 800 तोटल हमें दिया हुए है 2000 इसी परकार 400 माइनस करेंगे तो 1600 1600 का हाफ अमाउंट अमें केशाओ को देना है ठीक है तो 800 रुपई हम कर रहा है उसे वह मोहित ने कहा है कि मैं तुझे फरनीचर जो है वह दे दूंगा तो फरनीचर से हम इसके काउंट को डैबिट करेंगे कि यहां लेकर की आएंगे कहां से लिए हमने यह बैलेंस कैपिटल काउंट से तो बाई केशो कैपिटल अकाउंट कितना 2640 अब हमें जो है साल के अंत में हमारा जो फाइनेंचिल यह वो कब समाप्त होगा अब 31 मारे 2017 को तो हमें क्या करना है उसे इंट्रेस्ट पे करना है 2640 का 5% कितना होगा हमारे पास 1082 रुपई यह कैमने क्रैट कर दिये अब कैसे करेंगे बैंक से मारा पैसा जाएगा तो डैबिट करेंगे टू बैंक अकांट कितना पैसा देना हमें अब केशो को 8000 रुपई के इंस्टोल्मेंट देनी है और 1082 रुपई उसे ब्याज के द बैलन्स है हम 1 अप्रेल 2017 में लेकर के जाएंगे यांकि हमारा नेक्स्ट फाइनेंचल यर जो स्टार्ट हो चुका है बैलन्स हमने यहां पर ब्रोट डाउन कर लिया 13640 इसी प्रकार इंट्रेस्ट जो हमें इस साल का पे करना है अब यह जो इंट्रेस्ट है इस अमाउंट पे करेंगे हम ठीक है जो रिमेनिंग अमाउंट है 13645 अब क्या है साल की अंत में फाइनेंचल यर के लाश्ट में हम क्या है उसे पे करेंगे इंस्टोल्मेंट पे करेंगे और इंट्रेस्ट पे करेंगे 8000 के इंस्टोल्मेंट प्लस 680 का यह जो इंट्रेस्ट जो बिगन यर लेकर आएंगे 2018 में कितना 5640 इसी परकार से इंट्रेस्ट पे करेंगे इस पे 5640 पे 5% अब क्या है इंस्टोल्मेंट जो है हमारी पूरी हो जाएगी क्योंकि 8000 रुपए कि हमें उसे इंस्टोल्मेंट देनी होती है लेकिन उसका बैलन्स कितना है ओनली 5640 रुपए ये औ अब क्या हम सिद्धाई बैंक से ट्रांसफर कर देंगे 5922 रुपए अब कोई बैलन्स नहीं है उसका सारा जो लोन है वो हमने चुका दिया है इस परकार हमें लोन अकाउंट जो है त्यार करना है अगर हमें समय का जाए कि जनल एंट्री त्यार करने है रिवैलिवेशन अक अकाउंट बनाएंगे कि हमने उसे कब कब कितना कितना पे किया है तो इसी परकार आपको लोन अकाउंट त्यार करना है थैंक्स